ये कुछ अपने लिए मांग नहीं कर रहे। जिस उम्र में तुम्हारे लौंडे ओयो होटल में लड़कियां लेकर पड़े रहते हैं, उससे कम उम्र में ये बंदे ने हिंदू राष्ट्र बनाकर दिखा दिया है कि मेरे सनातन की तरफ देखने वाले को मैं मार दूंगी। और भारत में रहकर भी तुम भारत को गलत बता रहे हो, तो भारत का हिंदू राष्ट्र बनना बहुत जरूरी है। जहां इनकी तरफ कोई आंख उठाकर देखेगा भैया, तो वो अपनी आंखों का जिम्मेदार खुद होगा।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।
नमस्कार, मैं शालिनी झा और आप देख रहे हैं Saugandh TV. उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जो अपने बयानों की वजह से चर्चा में रहते हैं, उन्होंने अब एक ऐसा बयान दिया है जिसकी वजह से वो चर्चा में बने हुए हैं। जी हां, उन्होंने राजस्थान में लोगों को संबोधित करते हुए ये कह दिया कि सनातन धर्म ही राष्ट्रीय धर्म है। इसी मुद्दे को लेकर हमारे साथ बातचीत करने के लिए इस वक्त आस्था मां मौजूद हैं, जो इन दिनों एक वायरल चेहरा बनी हुई हैं, बहुत बेबाकी से अपनी राय रखती हैं और बहुत बेहतरीन तरीके से सनातन धर्म का पक्ष रखती हैं। बहुत बहुत स्वागत है आस्था मां।
धन्यवाद, आप बहुत बहुत आभार।
आप राजस्थान में कांग्रेस के गढ़ में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पहुंचे और कह दिया कि सनातन धर्म ही राष्ट्रीय धर्म है, क्या कहेंगी उस पर?
देखिए, पहले तो मैं योगी जी को नमन करती हूँ और साधुवाद करती हूँ कि योगी जी एक हमारे लिए ऐसा चेहरा है। मैं तो कहती हूँ कल को आने वाला प्रधानमंत्री जी भी योगी हों। और योगी जी ने जो कहा राजस्थान में जाकर, बिल्कुल सत्य कहा, बिल्कुल हिंदू राष्ट्र है। इसमें, इसमें देखिए बिल बिलाने वाली कोई जरूरत नहीं है। कोई मतलब कुछ भी कहे, एक बहुत बड़े संत हैं वो योगी जी, और सनातन का हमेशा उन्होंने सनातन का पक्ष रखा है, क्योंकि वो बहुत बड़े सनातनी हैं। और मैं चाहती हूँ कि जो भी उन्होंने कहा है वो अटूट सत्य है।
आप कैसे कह रही हैं अटूट सत्य है? आ, क्योंकि कांग्रेस के नेता हैं उदित राज, वो कह रहे हैं अगर सनातन धर्म राष्ट्रीय धर्म है तो सिख, ईसाई, बौद्ध, इस्लाम का क्या?
<laughs> वाह, क्या बात है। आप बोल रहे हो सिख, इस्लाम और बौद्ध, इनका क्या? भैया कितनी कंट्रियां दे दे इनको, हैं? सारी जगह तो हमारी काट कर के बांग्लादेश ये ले गए, पाकिस्तान ये ले गए, और अरब। मैं ये पूछना चाहती हूँ, अभी तो ये कश्मीर लेकर जा रहे थे, ये तो बच गए हम लोग। अब कितनी कंट्रियां दे, इतनी कंट्रियां भाई इस्लाम के कहीं भी चले जाएं, हमें कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। जो भारत में रहकर, भारत में रहकर बोल रहा है कि हमें खतरा है, आप किसी भी हीरो को देख लो जो भी आ, मतलब मुस्लिम समुदाय से, वो कह रहा है कि उनकी बीवियां भी कह रही हैं कि भारत में हमें खतरा है। तो भैया भारत छोड़ते क्यों नहीं? भारत से प्रेम भी बहुत है, भारत के लोगों से पैसा भी खा रहे हो और भारत में रहकर भी तुम भारत को गलत बता रहे हो, तो भारत का हिंदू राष्ट्र बनना बहुत जरूरी है।
क्यों आप कह रही हैं हिंदू राष्ट्र बन, हिंदू राष्ट्र है, था, बनेगा? यहाँ सेक्युलरिज्म का जो नारा दिया जाता है उसको आप गलत कैसे प्रूव कर सकती हैं? भारत कहा जाता है सभी धर्मों का देश है।
सभी धर्मों का देश है भारत बोला जाता है, पर भारत में रहने वालों को ये नहीं पता कि भारत में कैसे रहना है। भारत में रहना है शांति, शांति सिर्फ, शांति सिर्फ हिंदुओं के लिए, सनातनियों के लिए। तुम शांति से रहो। हमें पाठ पढ़ाया जाता है गीता में, रामायण में कि किसी का बुरा नहीं करना, बुरा नहीं देखना। अच्छा अच्छा, हमें बुरा नहीं देखना, हमें बुरा नहीं करना, हमें बुरा सहना है। ठीक, यहां पर अगर आस्था मां बोल दे कि मेरे सनातन की तरफ देखने वाले को मैं मार दूंगी या मैं उसका ये कर दूंगी वो कर दूंगी, तो सनातन आस्था मां पर पर्चा करवाओ, आस्था मां पर एफ आई आर हो। दूसरे समुदाय का कोई उठकर ये कहे कि भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह, पंद्रह मिनट के लिए पुलिस हटा दो। वाह
आ, योगी आदित्यनाथ के बयान को कहीं ना कहीं बागेश्वर सरकार जो है उनके बयान से जो है वो लिंक किया जा रहा है, क्योंकि जो बागेश्वर धाम के पीठाधीश हैं Dhirendra शास्त्री, वो भी कई बार कहते हैं कि ये जो राष्ट्र धर्म है इस, इस देश का वो सनातन धर्म है, और यही बात योगी आदित्यनाथ ने प्रूव कर दी। तो कहीं माना जाए कि योगी आदित्यनाथ भी समर्थन में आकर खड़े हो गए हैं बागेश्वर धाम के।
<laughs> वाह, क्या बात, आपने क्या सवाल पूछा। एक बात मुझे बताएं, अपने बाप को बाप कहना गुनाह है? एक बात बताओ आप मुझे कि बिल्कुल अगर योगी जी, Dhirendra शास्त्री जी ये मेरे पास ही हैं, अगर Dhirendra शास्त्री जी के समर्थन में आए हैं ना, तो आना भी चाहिए था। ये कुछ अपने लिए मांग नहीं कर रहे, ये ना तो अपने घर के लिए ना कोई पर्सनल अपनी अकाउंट के लिए, ये सिर्फ और सिर्फ मांग कर रहे हैं कि मेरा राष्ट्र, मेरा धर्म कहीं ना कहीं उन्नति पर जाए, मेरा धर्म, मैं अपना धर्म बचा सकूं। जिस उम्र के जो ये लोग, ये जो चाटुकार लोग, मैं कहूंगी दलाल लोग जो Dhirendra शास्त्री के पीछे हाथ धोकर पड़े हैं ना, उनको मैं बता दूं, जिस उम्र में तुम्हारे लौंडे ओयो होटल में लड़कियां लेकर पड़े रहते हैं, उससे कम उम्र में ये बंदे ने हिंदू राष्ट्र बनाकर दिखा दिया है। ये हिंदू राष्ट्र आप कह रहे हैं ना बनेगा, हिंदू राष्ट्र ही है ये। ये हिंदुस्तान हिंदुओं का स्थान है, कोई गलतफहमी में मत रहना। ये सिर्फ और सिर्फ हम लोग इसलिए चुप हैं क्योंकि हम सिर्फ और सिर्फ प्यार बांटना जानते हैं। और जहां रही Dhirendra शास्त्री की, मैं बार बार बोलती हूं कि जहां इनकी तरफ कोई आंख उठाकर देखेगा भैया, तो वो अपनी आंखों का जिम्मेदार खुद होगा।
लेकिन इन पर तो अंधविश्वास के आरोप लग रहे हैं।
इन पर अंधविश्वास, ठीक जी, इन पर बिल्कुल आपने सही कहा कि लोग इन पर अंधविश्वास के आरोप लगा रहे हैं कि उनके पास कोई सिद्धि नहीं है, वो तो ड्रामा कर रहे हैं। मेरे को एक बात बताई जाए, ये हरियाणा में जो बलविंदर है, जो ये ईसा मसीह को मानते हैं, है ना, हू लुलिया हू लुलिया हू लुलिया करते, ये क्या है? आप bageshwar dham sarkar को बोल रहे हो ये ड्रामे करता है, ये बहुत बड़ा पखंडी है, कुछ नहीं है, कोई आत्मा नहीं होती, कोई भूत प्रेत नहीं होता। तो मैं कहना चाहती हूं उस बलविंदर से, वो हालुलिया हालुलिया जो हुलुलिया कर रहा है, उससे पूछना चाहती हूं, तूने कहा कि पिंगला था वो ठीक हो गया, जो व्हील चेयर पे था वो बारह साल में मैंने लाल रुमाल उसके लगाया। ओए हुलुलिया हुलुलिया सुन मेरी बात, अगर तेरे में इतना दम है, तेरे ईसा मसीह में इतना दम है, तो मैं आस्था मां तुझे चैलेंज करती हूं। बलविंदर कुमार वही है ना तू जिसके ऊपर रेप का केस लगा था, वही है ना तू जिसने तूने औरत को बोला कि मैं तुझे बाहर भेजूंगा और तूने उसको फ्रॉड करके तू एयरपोर्ट से पकड़ा गया, वही है ना तू हुलुलिया वाला। और चैलेंज है खुला तेरे को आज मेरा कि अगर तू मेरे बारह तेरह बच्चे विकलांग हैं व्हील चेयर पर, अच्छे बच्चे मेरे, अगर उनको तू बिल्कुल ठीक कर दे किसी भी स्टेज पर, क्या मैं लेकर आऊंगी, और जहां तू कहेगा मैं अकेली उनको लेकर आऊंगी, उनको ठीक कर दे, जा आज से मैंने सनातन धर्म जोड़ा, मैं तेरे हुलुलिया के साथ जुड़ जाऊंगी। तुम्हें शर्म आनी चाहिए, शर्म, कि तुम जनता को गुमराह करते हो, तुम जनता को, तुम्हारे मस्जिदों में मैं दिखा देती हूं। अब तुमने ये कह दिया कि वो जो गनर लेकर वो गन से चु, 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 चु कर रहा है, हाँ, वो कर रहा है अल्लाहू अल्लाहू, उसको तुमने नकली बना दिया है, वो नकली हो गया। जो एक तुम्हारा मौलवी एक मेरी बहन के ऊपर मंत्र फूंक कर उसकी शर्टों में हाथ डाल रहा है, क्या वो भी नकली है? एक महिला से तुम्हारे मौलवी ने रेप कर लिया, वो भी नकली है। और तुम Dhirendra शास्त्री को एक महिला बोलती है लौंडा, इसको लौंडा बोलती, लौंडा ये नहीं, लौंडे गंदे तुम्हारे हैं जो कि औरतों को बुलाकर उनके साथ गंदी हरकतें तुमने हमेशा जहां जब जब सनातन जागने को आया, जब जब सनातन के लिए किसी ने आवाज उठाई, Dhirendra शास्त्री की तरह टारगेट किया।
अब आवाज योगी आदित्यनाथ, योगी आदित्यनाथ भी अब आवाज बन गए हैं क्या मैम?
बिल्कुल बिल्कुल, हर एक कन्हैया मित्तल ले लो, योगी आदित्यनाथ ले लो, जितने सनातनी हैं, जो कट्टर सनातनी हैं, सिर्फ वो। और जो सनातनी कहते हैं ना कि हम मतलब हम गलत प्रचार करते हैं, हम हिंदू मुस्लिम करते हैं, हमें नहीं करना चाहिए, है ना, तो भैया या तो तुम्हारी कटी हुई है या तुम्हारी कटने वाली है या तुम कटवाने वाले हो, तीनों में से एक चीज है। अब ये तुम्हें पता है, मैं तुम्हें फिर कह रही हूं, जहां पर तुम मेरे धर्म का अपमान करोगे, जहां तुम मेरे भगवान को एक गाली दोगे, सालों दस गालियां ना दूं मैं अपने बाप की औलाद रही। जहां तुम Dhirendra शास्त्री के बारे में गलत बोलोगे, सौ बार तुम्हारे ऊपर मैं आरोप लगाऊंगी जो तुम्हारे मेरे मोबाइलों में है। मेरे मोबाइलों में तुम्हारे मौलवी मुलाना तुम्हारे हुलुलिया हुलुलिया करते सब पखंड मेरे मोबाइल में है। चाहो तो कभी भी कहीं भी समय बता देना, अकेली आऊंगी तुम्हारे पास। मैं किसी के बाप से नहीं डरती, क्योंकि मैं सच बोलती हूँ और सच के साथ चलती हूँ। अरे मैं पूछना चाहती हूँ ये चादर फादर वालों से भी, अगला टारगेट Dhirendra शास्त्री के बाद क्या करौली वाले बाबा को बना रहे हो? वो भी भूत प्रेत मंगाते हैं, वो भी भगा देते हैं, वो भी मुर्दों में जान डाल देते हैं। बता दो भैया मुझे समय और टाइम बता दो कि अगला टारगेट करौली वाले बाबा को कर रहे हो। जो जो नहीं नहीं उनको नहीं करेंगे, सच उनको नहीं टारगेट करेंगे। हाँ हाँ, मैं आपके चैनल से बता दूं, उनको नहीं करेंगे, क्योंकि वो सिर्फ लोगों की समस्याएं सुन के हल करते हैं। वो हिंदू राष्ट्र की बात नहीं करते। वो कहते नहीं है कि बेटियों तुम चाहे कम रोटी खा लेना, तुम दहेज कम ले लेना, तुम चार जमाते कम पढ़ लेना, पर अपने हिंदू बच्चे से शादी करना, किसी गैर समुदाय से शादी मत करना। इसलिए इसलिए इनको टारगेट किया जा रहा है, इसलिए इस संत को टारगेट किया जा रहा है। मैं बता दूं, ये जैसे बोलते हैं ये वैसे ही बोलेंगे। जब तक सनातनियों का साथ रहेगा और महाकाल का और राम जी का और हनुमान जी का साया रहेगा, किसी के बाप में हिम्मत नहीं है, टांगे तोड़ दूंगी, चीर दूंगी, जिसने Dhirendra शास्त्री की तरफ आंख भी उठाकर देखी। अगर इसके लिए हमें हम मरना जानते हैं ना इस संत के लिए, तो मारना भी जानती हूँ, याद रखना। ये मेरा चैलेंज है। अगर किसी ने महाराज जी के ऊपर कुछ किया तो भैया चाहे भगवे का सम्मान समूह एक तरफ और अपने सनातन धर्म का सम्मान एक तरफ, और उसकी ऐसी तैसी मैं बजाऊंगी, वो जिंदगी में याद रखेगा। ये मैं आप लोगों को बता दूं।
तो सुना आपने क्या कुछ कहा आस्था मां ने इस मुद्दे को लेकर। जिस तरीके से योगी आदित्यनाथ का बयान इन दिनों वायरल हो रहा है, इसको लेकर इन्होंने साफ कर दिया कि योगी आदित्यनाथ के बयान के समर्थन में ये खड़ी हैं। साथ ही इन्होंने बागेश्वर धाम के जो पीठाधीश हैं Dhirendra शास्त्री पर भी बहुत कुछ कहा है, वो भी आपने सुना। तब तक के लिए आप बने रहिए Saugandh TV के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद। चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। कैमरा पर्सन पंचानंद के साथ शालिनी झा, दिल्ली, Saugandh TV।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।